ये गाईज दिस इस कृष्टना और आप देख रहें इंदी दीव डान सेकेंड में तो आज का डान स्टिटोरियल है हलकी हलकी सी बर साथ आ गए यदि आपने अभी तक की वीडियो नहीं देखिया है तो इस वीडियो की लेंक के डिस्क्रिप्शन पर और आई बेटन पर दी गई है तो आप क्लिक करके देख सकते हैं तो बिना टाइम लिस्ट के आज का टुटोरियल स्टार्ट करते हैं सबसे पहले करेंगे राइट पैर को ले जाएंगे हम राइट साइट तो यह कहलाएगा वन और उसके बाद सिर को उठाएंगे हम उपर तो यह आएगा टू उसके बाद पैर को जोडेंगे यह कहलाएगा थ्री और फिर से सिर को लेंगी उपर फोर ओके अब जैसे वन टू जोड के सिर को नीचे करेंगे 3 and सामने देखेंगे 4 लिरिक्स के साथ आएगा तुम ने हम से इसके बाद क्या करना है राइट पेर को लेंगे हम पीछे लेफ्ट एंड को लेंगे हम आगे और उसके उपर रखेंगे हम राइट एंड और बॉडी को खीचेंगे तो क्या होगा वाज टू एंड फ्री लिरिक्स क्या आएगा वादा किया थ इसके बाद क्या करेंगे राइट पेरpture को एक राब सरकल बनाएंगे कैसे यह कीए मने जंप डू एंड हाप सरकल कि ठू को के और उसके बाद क्या बात है हाथ जो जाएगा ट्रम आपोजय एसे राउंड होते ह तो कैसे जाएगा वाइन एंड टू और हाथ कैसे जाएगा उसके बाद आएगा जो ठैप वो आएगा इसा थ्री ओके कैसे गो वाइन हो टू एंड थ्री के लिरिक्स आएगा आएगा जो ने सावन अब इसके बाद आता है तो आओगे उसके बाद दोनों हाथ रखेंगे हम बैक साइड ओके अब उसके बाद राइट पर को हम लेंगे आगे वन लेफ्ट टू देर राइट थ्री एंटर लेफ्ट लेग आगे देर राइट बैक एंड लेफ्ट पर आगे अब इसको थोड़ा सा फास्ट सावन तो आओगे इसके बाद जो लेक्स आता है आजा मेरे माही तेरी याद आ गई तो उसके लिए क्या करना है राइट साइड लेट साइड लेट पर को जोड़ेंगे फिर से लेफ्ट पर क्या करेंगे अपनी पोजिशन पर आएंगे तो लेट पर जाएगा लेट जाएगा ऐसे one two three and four धीमे धीमे करके हाथ थोड़ी थोड़ी ऊपर जाएंगे तो पैर कैसे जाएगा one two three and four हाथ के साथ कैसे जाएगा one two three and four अब जैसी यह करेंगे तो थोड़ा सा हमें आब इसको लिर्क्स के साथ कैसे अएगा लिरेक्स के साथ आएगा अजया मेरे माही तेरी तो इसकी बादा है याद आगी में क्लिए plays को खोलेंगे को थोड़ा सा टरेंड करेंगे पैर आजाएगा पंजे पे और हम बन जाएगे शारुक खान हम सेन्यूरिट यह लिरिक्स के साथ करते हैं तो आजा मेरे माही तेरी यादा गई अब इसके बाद आता है हलकी हलकी सी बढ़ सात आगी यह उसी का होकिस टैप है तो उसी को कॉपी करते हैं तो सबसे पर यह करना है राइट हैंड को लेंगे हम राइट साइड उसकी तरफ देखेंगे फिर उसके बाद लेफ्ट हैंड जाएगा लेट साइड उस हैंड को देखेंगे और फिर एक बार देखेंगे हम सामने तो यह आएगा वान टू थ्री ओके लिरिक्स पर आएगा हल की हल की सी अब इसके बाद एक बीट आएगी तो बीट के साथ हम ऐसा करेंगे ओके दो बार हाथ को चलाएंगे तो यह हो जाएगा फोर एंड फाइफ फिर से को वान टू थ्री फोर फाइब उसके बाद राइट पैर जाएगा लेट पैर के क्रॉस वान और लेट पैर थोड़ा सा पास में आएगा टू और राइट पैर थ्री ओके लेट पैर अप हो जाएगा और उसके बाद घूम कर लेट पैर आगया जाएगा और फिर उसके बाद ह चलाएंगे then four and five okay हाथ कैसे जाएगा हाथ जाएगा one two three and four five okay पैर को एक बाँ और समझते हैं कैसे go one two three then पैर आ गया जाएगा घूमके and then four five अब यह four five के साथ हम जटका देके ठुमका लगाते हुए थोड़ा सा जाएगे हम राइट साइड तो हाथ के साथ कैसे जाएगा जाएगा one two three then round and then four five okay अब इसको फूरा करते हैं लिर्स के साथ तो कैसे जाएगा हल्की हल्की यहाएगा कि यहां से यहां से तो लिर्स के साथ आएगा हल्की हल्की सी यह बीट पे आएगा and then बरसा आ गई और इसके बाद फिर से इस लिर्स से माता है देन फिर आगेन करेंगे हल्की हल्की सी इस बाइब बीट नहीं आएगी and then direct करेंगे हम बरसा आ गई ओके अब इसके बाद बोलता है माही तेरी याल बेहे साव आ गई है तो उसके लिए यह गणना है राइट पेर को हम लेंगे आगे लेट पेर को गुटने के गुटने पर रखके and then एक बार हाथ को हम ऐसे रखेंगे नीचे देखेंगे और फिर उपर देखेंगे इस तरीक इसके बाद लिर्क्स बिल्कुल सेम आ जाता है के हल्की हल्की सी और बरसा आ गही और उसके बाद हाथ को ऐसा थोड़ा सा फैला के एक राउंड लेना है मैं अब जैसी राउंड आ जाएगा उसके बाद बीट आती है बीट के लिए का करेंगे राइट पर को हम लेंगे आगे आगे पैर अपनी जगह पर तू फिर राइट पर बगल में थ्री और लेफ पर जोड़ेंगे फोर उसके बाद लेफ पर आगे वान लेफ पर 7 and 8 अब दोनों को साथ में चलाएंगे तो कैसे जाएगा 1 2 3 4 5 6 7 and 8 एक बाद फिर से चलेगा 1 2 3 4 उसके बाद थोड़ा स्टाइल के साथ हम थोड़ा सा आगे की और जाएंगे अब इसके बाद जो आता है पढ़ले आंखे मेरी आंखे तेरा इंते जार है तो उसके लिए क्य हम राइट साइड ले जाएंगे बाहर की और पहले रहे गा सिर्व नीचे ये कहलाएगा 1 और उसके बाद धर भर हम सामने देखेंगे यह कहलाएगा 2 ओकर अब जैसी ये टू आएगा तो राइट पैर को लेंगे उसी के बाद पीछे 3 ओके हाथ को लेंगे हम कुछ इस प् फूर ओके फिर से कैसे यह कहला आया वन सामने देखा टू और पैर को पीछे ले जाके यह हम बैठेंगे सामने आपको के सामने रहेंगे हाँ थ्री और ओपर उठेंगे हम फो अब यह लिरिक्स के साथ आएगा कैसे पढले आखें मेरी आखें अब इसके बाद बोलता है कि तेरा इंतिजार है तो तेरा इंतिजार के लिए क्या है जो पीछे का पैर है वोट के आजाएगा बगल में एंड थोड़ा साम घूम जाएंगे सामने लाएंग है अब इसके बाद जो लिरिक्स आता है वो आता है कि तेरे जूटे वादे पर भी मुझे अतवार क्या गन्ना है सबसे पहले क्या करेंगे हम राइट पैर को जमीन पर मारते हुए हम जाएंगे बैक साइड तो यह आएगा जैसे हम यह बैक साइड आए उसके बाद हाथ को हम लेंगे हैं पीछे के साइड इस तरीके से और इसको ऐसे ऐसे करते हुए हाथ दोनों हाथों को चलाते हुए हम उपार ले जाएंगे कितने बार आएगा तीन बार बस आएगा one two three फिर इसको काउंट करते हैं कैसे गो one and two three four five लिरिक्स पर आएगा तेरे जूटे वादे पर भी जैसी यह आएगा उसके बाद क्या करेंगे हम थोड़ा सा टर्न करेंगे राइट साइड और जो पैर है ना वो थोड़ा सा पीछी की ओर जाएगा फिर से कैसे यह क्या लाएगा करें वान हात को रखेंगे हम इस परकार से तू और उसके बाद यह भाब हम घूमेंगे से से जमिन पर मारते हुए ang a sagt mister का से फोर और सामने देखेंगे फ़िर से तो सबसापहले कारते हुए हात रखेंगे कि हम कुछ इस प्रकार से यह कहलाएगा वन फिर दें सामने देखेंगे टू उसके बाद पैर को मारते हुए थ्री आएंगे हम सामने हाथ रखेंगे फोर एंड फाइब अब इस सब मेरे माही तेरी याद आ गई हलकी हलकी सी बरसाथ आ गई हलकी हलकी सी बरसाथ आ गई और एक बाद फिर से आता है तो गाईज आपको एक टूरी पसंद आया होगा जैसे टूरी पसंद आया हो तो टूरी बे कमेंट और लाइक जरूर कीजिएगा और थैंक यू बाबाद